अगर आप भोपाल घूमने आ रहे हैं तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है। भोपाल में बेस्ट से बेस्ट लोकेशन मैं आपको बताऊंगा। आज ये पहला मेरा फेस कैम वीडियो है जिसमें आपको ऐसे एक्सप्लेन करूंगा। आज मैं आपको लेकर चलने वाला हूं मानव संग्रहालय, तो बने रहिए वीडियो में और शुरू करते हैं। मानव संग्रहालय कैसे जाएं, कहाँ से जाएं, कैसा क्या क्या घूमना है, वहाँ की जो गाइड है, जो एक गाइड है मैं वो आपको प्रोवाइड करा दूंगा और आपको कैसे घूमना वो सब आप देख सकते हैं इस वीडियो में। तो बने रहिए और शुरू करते हैं। तो चलिए मैं आपको ले चलता हूँ मानव संग्रहालय। सबसे पहले दोस्तों आपको करना ये है कि आपको श्यामला हिल्स पहुँच जाना है और गेट नंबर एक पर पहुंचकर आपको टिकट ले लेनी है। पर पर्सन टिकट है पचास रुपये की और आप अपने वाहन से जा सकते हैं। सबसे पहले आपको घूमना क्या है कि आपको टेक्निकल पार्क, उसके बाद कुमारपारा, उसके बाद आपको हिमालय ग्राम चले जाना है और हिमालय ग्राम के बाद आप व्यू पॉइंट पर जा सकते हैं जो कि पहाड़ी पर बना है टॉप पर। उसके बाद जैसे ही आप आएंगे तो मिथक भी थी जो कि एक संग्रहालय के अंदर ही एक बहुत बड़ा एरिया है जिसमें सारी संस्कृति, पूरे इंडिया की जो संस्कृति है, पूरा कल्चर है, जो वीडियो में आप देख पा रहे होंगे, ये सारा एक ही छत के नीचे मिल जाएगा आपको। यानी कि पूरे ऑल ओवर इंडिया एक ही छत के नीचे आप देख पाएंगे। उसके बाद आप चले जाइए तो नदी घाटी सभ्यता है, पुनीत वन है, ये सारी चीज़ें आपको पहाड़ी पर मिल जाएंगी। और जो भी मिट्टी के घर बने हुए हैं, हर स्टेट की अपनी अपनी एक कला संस्कृति के जो घर हैं वो बने हुए हैं, तो आपको वो भी देख सकते हैं। और उसके बाद जैसे ही आप गेट नंबर दो जो कि लेक की तरफ है वहाँ पर जाएंगे तो वहाँ पर आपको बहुत अच्छे अच्छे मिट्टी के नक्काशी वाले बर्तन एंड बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी जो आपका मन जो मोह लेंगी, आप उनसे नज़र नहीं हटा पाएंगे। सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि आपको व्यू पॉइंट मिस नहीं करना है। दो व्यू पॉइंट है, एक तो हिमालय ग्राम के ऊपर है और एक है जो नदी घाटी सभ्यता है उसके ऊपर। उसके बाद आपको गेट नंबर दो पर चले जाना है और बाहर निकल जाना है। ये वीडियो आपको अच्छी लगी हुई है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। आप मानव संग्रहालय अपनी फैमिली, रिश्तेदार और जो भी रिलेटिव्स वगैरह जो बच्चे हैं वहाँ पर पिकनिक के लिए जा सकते हैं। काफ़ी अच्छा प्लेस है और जो लोग रील्स बनाते हैं उनके लिए बहुत शानदार प्लेस है। अब मैं I personally observe, मैं कम से कम दो से तीन घंटे वहाँ रहा, मैंने एक एक चीज़ देखी, काफ़ी मज़ा आया। तो आप भी वहाँ ज़रूर जाइए और अपनी फैमिली के साथ जाइए और इन्जॉय कीजिए। और अगर वीडियो आपको हेल्पफुल लगती है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है, शेयर करना है, कमेंट्स करके बताना है कि वीडियो में कौन सा जो लोकेशन है वो आपकी अच्छी लगी हुई। ठीक है, thank you और सपोर्ट बनाए रखना। जय हिंद।